नमस्कार, e-हिंदीशाला में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आशा है कि आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे। चलिए आज की कक्षा की शुरुआत करते हैं। आज हम जानेंगे शब्द की जाति को किस प्रकार से पहचाना जाता है। आप बिल्कुल ठीक समझे, लिंग यानी कि जेंडर, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों के बारे में आज हम विस्तार से जानेंगे और किस प्रकार से लिंग परिवर्तन किया जाता है, शब्द के लिंग बदले जाते हैं, वो भी आज हम इस वीडियो के द्वारा समझेंगे। यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और आपने यदि हमारे अन्य वीडियो नहीं देखे हैं तो वह भी अवश्य देखिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी के लिंक दिए गए हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। इस चित्र को ध्यान से देखिए, यहाँ आपको क्या दिखाई देता है? दादा, दादी, माता, पिता, भाई, बहन या बेटा, बेटी, कुत्ता, बिल्ली इत्यादि। इसमें कौन सी जातियां हैं? दो जाति है, एक है पुरुष जाति और एक है स्त्री जाति। यही पहचान क्या कहलाती है? लिंग। आइए चर्चा करते हैं, लिंग क्या है? लिंग का अर्थ होता है चिन्ह या पहचान। संस्कृत भाषा से यह शब्द आया है जिसका अर्थ होता है चिन्ह। सरल शब्दों में कहें तो शब्द की जाति को ही हम लिंग कहते हैं। परिभाषा होगी, संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष या स्त्री जाति के होने का पता चलता है उसे हम लिंग कहते हैं। आइए उदाहरण देखें। पुरुष जाति, पुरुष में यदि बैल है तो स्त्री में वो गाय हो जाता है, बकरा से बकरी बन जाता है, मोर से मोरनी, मोहन से मोहिनी, लड़का से लड़की। इस प्रकार हमने जाना कि दो जातियां हैं, स्त्री जाति और पुरुष जाति। इस आधार पर लिंग के दो भेद हैं। हिंदी भाषा में लिंग के दो भेद हैं। पहला है पुल्लिंग यानी कि मैस्कुलिन जेंडर और दूसरा है स्त्रीलिंग यानी कि फेमिनिन जेंडर। आइए एक एक करके इनके बारे में जानें। पुल्लिंग यानी कि मैस्कुलाइन जेंडर। जिन संज्ञा शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है उन्हें हम पुल्लिंग कहते हैं, यानी जिनसे पता चले कि ये पुरुष जाति का शब्द है वो क्या कहलाएगा? पुल्लिंग। प्राणी में देखें तो बालक, पिता, राजा, घोड़ा, बकरा, लड़का आदि। वस्तु घर, दर्पण, फूल, लोहा, चश्मा आदि। भाव वो भी पुल्लिंग होते हैं, जैसे डर, बुढ़ापा, दुख, बचपन, लगाव इत्यादि। याद रखिए, हिंदी में केवल दो ही लिंग होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग, जिसमें प्राणी, वस्तु, भाव, स्थान सभी कुछ आ जाता है। परंतु संस्कृत भाषा में तीन हैं, बल्कि चार कह सकते हैं। स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, नपुंसकलिंग और उभयालिंग भी एक भेद होता है, परंतु हिंदी में केवल स्त्रीलिंग और पुल्लिंग ही होते हैं। पुल्लिंग को कैसे पहचान सकते हैं आसानी से? नीचे देखिए लिखा है, जिन शब्दों के पीछे अ, त्व, आ, आव, पा, पन, न इत्यादि ये जो प्रत्यय हैं लगे होते हैं, उनसे हम इन्हें पहचान सकते हैं कि ये शब्द पुरुष जाति का है। आइए जानें कुछ ऐसे शब्द जो हमेशा ही पुल्लिंग होते हैं। शरीर के अंगों के नाम: मुंह, होठ, पांव, गाल, सिर, माथा, अंगूठा। धातुओं के नाम: लोहा, पीतल, सोना, तांबा, स्टील। अनाज के नाम: गेहूं, चावल, बाजरा, चना। पर्वतों के नाम: कैलाश, विंध्याचल, हिमालय। पेड़ों के नाम: नीम, पीपल, आम, नींबू, अखरोट। सागर के नाम: अरब, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर इत्यादि। देशों के भी नाम पुल्लिंग होते हैं। Bharat, Britain, America, Japan, Australia आदि। दिनों के नाम: रविवार, सोमवार, मंगलवार इत्यादि। इसके अतिरिक्त राज्यों के नाम और पर्वतों के नाम भी, और इसके साथ साथ यदि देखें बाजारों के नाम, रास्तों के नाम, ये सभी पुल्लिंग होते हैं। इनका अगर हम वाक्य में प्रयोग करके देखें तो आसानी से हम इन्हें पहचान सकते हैं। मान लीजिए मैंने कहा, मेरे घर के बाहर नीम का पेड़ लगा है। अब लगा है से मैंने पहचाना कि ये पेड़ जो है क्या है, पुल्लिंग जाति का शब्द है, यानी पुरुष जाति का शब्द है। उसी प्रकार अरब महासागर बहुत गहरा है, गहरी है नहीं लिखा, तो इसका मतलब ये होगा कि जो गहरा शब्द है वो पुरुष जाति का बोध कराता है। तो यदि किसी शब्द का लिंग पहचानने में आपको असुविधा हो, असमंजस में हो, तो आपको क्या करना है, शब्द का वाक्य में प्रयोग कीजिए और क्रिया के रूप से उसके लिंग की पहचान आप सरलता से कर सकते हैं। स्त्रीलिंग। जिस संज्ञा शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है उसे हम स्त्रीलिंग कहते हैं। उदाहरण से समझते हैं। प्राणियों में देखें तो माता, रानी, घोड़ी, हंसिनी, लकड़ी, लड़की, बकरी इत्यादि। वस्तुओं में पुस्तक, दीवार, रस्सी, सुई, कुर्सी आदि। भाव भी स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे सुंदरता, प्रसन्नता, लज्जा, बनावट इत्यादि। इनका भी वाक्य में प्रयोग करके देखें तो आप सरलता से पहचान सकते हैं। जैसे उसके मुख पर प्रसन्नता छा गया या छा गई।
छा गई, बिल्कुल ठीक कहा। जब गई आ गया तो इसका मतलब है कि ये शब्द स्त्री जाति का है। उसी प्रकार पुस्तक मेज पर रखा है या रखी है? रखी है। तो इससे आप क्या पहचान गए कि पुस्तक भी स्त्री जाति का है शब्द। नीचे देखें तो आप इन्हें पहचान सकते हैं कि कौन किस प्रकार के जो प्रत्यय हैं इन शब्दों के पीछे लगते हैं और इन्हें उनसे आप इनकी पहचान आसानी से कर सकते हैं। जिस संज्ञा शब्द के पीछे आनी, ई, आवट, हट, इका इत्यादि लगा होता है, यानी ये प्रत्यय लगे होते हैं, वे शब्द प्रायः स्त्रीलिंग होते हैं। ये नाम हमेशा ही स्त्रीलिंग होते हैं, एक दो अपवादों को छोड़कर, जैसे नदियों के नाम गंगा, यमुना, गोदावरी, सरस्वती, रावी, कावेरी। उसी प्रकार तिथियों के नाम भी स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे पूर्णिमा, अमावस्या, एकादशी, चतुर्दशी इत्यादि। पुस्तकों के नाम भी स्त्रीलिंग होते हैं, क्योंकि पुस्तक शब्द ही जब स्त्रीलिंग है तो उनके नाम भी अक्सर स्त्रीलिंग ही होते हैं, जैसे गीता, बाइबल, कुरान इत्यादि। समूहवाचक संज्ञाएं भी स्त्रीलिंग ही होती हैं, जैसे भीड़, कमेटी, सेना, सभा, कक्षा इत्यादि। राशियों के नाम, यानी कि जो आपकी आ, साइन होते हैं, ज़ोडिएक साइंस होते हैं, वो भी हमारे क्या होती हैं, स्त्री जाति के शब्द होते हैं। मीन, तुला, सिंह, मेष, कर्क इत्यादि। भाषा, बोलियों और लिपियों के नाम भी स्त्रीलिंग होते हैं। जिस प्रकार समुद्रों के नाम पुल्लिंग हैं, उसी प्रकार नदियों के नाम स्त्रीलिंग हैं। पर्वतों के नाम पुल्लिंग हैं तो पहाड़ियों के नाम स्त्रीलिंग हैं। उसी प्रकार राज्यों के नाम पुल्लिंग हैं तो राजधानियों के नाम स्त्रीलिंग हैं। तो इनकी पहचान बहुत ही सरल है। आपको अभी हमने बताया था कि जिन शब्दों के पीछे आवट, आनी, ई इत्यादि लगा होता है, अक्सर यानी प्रायः वो शब्द स्त्रीलिंग होते हैं। लेकिन कुछ शब्द ऐसे हैं जो पुरुष जाति और स्त्री जाति में समान रूप से प्रयोग किए जाते हैं। उनकी सूची नीचे दी गई है, आइए देखें। ऐसे शब्द हैं मित्र, पत्रकार, गवर्नर, वकील, ग्राहक, चित्रकार, प्रधानमंत्री, मंत्री, डॉक्टर, इंजीनियर, खिलाड़ी, राष्ट्रपति इत्यादि। आपने देखा होगा कि महिला राष्ट्रपति हो या पुरुष हो, दोनों के सामने राष्ट्रपति ही लिखा जाता है, राष्ट्रपत्नी नहीं लिखा जाता। उसी प्रकार इंजीनियर भी महिला इंजीनियर और पुरुष इंजीनियर दोनों के साथ समान रूप से प्रयोग किया जाता है। डॉक्टर शब्द भी उसी प्रकार से है। तो जो ये नीचे सूची दी गई है, यदि आप इसे ध्यान से पढ़ लेंगे और याद करेंगे तो कभी भी आप इसमें असमंजस में नहीं पड़ेंगे। आइए आगे देखें।
पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाने के कुछ नियम हैं। आइए कुछ नियमों के ऊपर हम ध्यान दें। पहला है अ के स्थान पर आ लगाकर। जैसे पहला शब्द है शिष्य। शिष्य शब्द पुल्लिंग जाति का है। इसके पीछे यदि मैं आ जोड़ दूं तो क्या बन जाता है? शिष्या। उसी प्रकार आचार्य में यदि आ जोड़ दिया जाए तो आचार्या। छात्र से छात्रा, सुत से सुता, बाल से बाला, पूज्य से पूज्या। दूसरा भेद देखिए। दूसरा नियम है अ या आ के स्थान पर ई लगाकर। जैसे देव शब्द पुल्लिंग है, उसमें ई जोड़ दिया जाए तो देवी। दास शब्द के पीछे ई लगा दिया जाए तो दासी। नाना से नानी, नर से नारी, चाचा से चाची, पोता से पोती। तो आपने जाना किस प्रकार से पुल्लिंग शब्दों के पीछे आ या ई लगाकर स्त्रीलिंग रूप दिया जाता है। तीसरा नियम है आ या अ की जगह पर ईया लगाकर। बूढ़ा शब्द के पीछे यदि ईया जोड़ दिया जाए तो बुढ़िया, बेटा के साथ ईया लगा दिया जाए तो बिटिया, चिड़ा से चिड़िया, बंदर से बंदरिया, चूहा से चूहिया, लोटा से लुटिया। आपने यहाँ देखा होगा कि जो पुल्लिंग शब्द हैं सभी के पीछे आ की ध्वनि या अ की ध्वनि है, उसके साथ हमने ईया को जोड़ा है। चौथा नियम देखते हैं, इन लगाकर। जैसे माली शब्द है उसके पीछे इन लगाया तो बन गया मालिन। धोबी के साथ इन जोड़ा तो धोबिन। उसी प्रकार नाग से नागिन, बाघ से बाघिन, सुनार से सुनारिन, नाती से नातिन, कुम्हार कुम्हारिन, दर्जी दर्जिन, ग्वाला ग्वालिन, मालिक मालकिन। यानी पहला जो तीसरा नियम है हमने वो देखा, उसमें ईया लगाया गया और दूसरे में इन। तो इस प्रकार से पुल्लिंग शब्दों के पीछे जब हम प्रत्यय लगा देते हैं तो हम उन्हें स्त्रीलिंग में परिवर्तित कर सकते हैं। पांचवा नियम देखते हैं, आनी लगाकर। नौकर के साथ आनी लगाया तो नौकरानी, मेहतर के साथ आनी जोड़ा तो मेहतरानी, ठाकुर से ठकुरानी, देवर से देवरानी, जेठ से जेठानी, सेठ से सेठानी। छठा नियम देखते हैं, नी लगाकर। ये प्रायः जो पशु जाति है उसके साथ इसका प्रयोग होता है। जैसे ऊंट के साथ नी जोड़ने पर ऊँटनी, शेर के साथ नी जोड़ने पर शेरनी, हंस से हंसनी, मोर से मोरनी, ऊंट से ऊँटनी, हाथी से हथनी। इस प्रकार हमने जाना कि आनी या नी लगाकर भी हम पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग में बदल सकते हैं।
नियम इका जोड़कर, पत्र के साथ इका लगाकर बना पत्रिका, चालक में इका जोड़ा तो चालिका, संपादक में इका जोड़े तो संपादिका, अध्यापक से अध्यापिका, गायक से गायिका, पाठक से पाठिका। आठवां नियम है मान, वान के स्थान पर वती या मती लगाकर। आपने अक्सर देखा होगा बुद्धिमान, आयुष्मान इस प्रकार के शब्द पुरुषों के लिए या लड़कों के लिए प्रयोग किए जाते हैं, तो उन्हें स्त्री जाति में कैसे बदला जाए? वती या मती लगाकर। जहां मान होगा मान से मती बनेगा, जहां वान लगा होगा वान से वती बनेगा। बस इस चीज का आपको ध्यान रखना है। बुद्धिमान से बुद्धिमती, आयुष्मान से आयुष्मती, श्रीमान से श्रीमती, पुत्रवान से पुत्रवती, धनवान से धनवती, भाग्यवान भाग्यवती और भगवान से भगवती। तो हमने देखा इका जोड़कर बनाएंगे स्त्रीलिंग और मान और वान के स्थान पर वती और मती लगाकर। अगला नियम जानते हैं। अगला नियम है नौवां नियम, आइन जोड़कर। चौधरी शब्द में आइन लगाएं तो चौधराइन, पंडित में लगाएं आइन तो पंडिताइन, हलवाई से हलवाइन, गुरु के साथ आइन लगाएं तो गुरुआइन, ठाकुर से ठकुराइन, बाबू से बबुआइन। आपने यहाँ देखा होगा कि ये सभी पदवियां हैं। अक्सर आप, जैसे हलवाई है, ठाकुर है, बाबू, गुरु, पंडित, चौधरी, इस प्रकार के शब्दों के पीछे आइन लगाकर स्त्रीलिंग में बदला जाता है। दसवां नियम है, कुछ ऐसे शब्द हैं जो स्वतंत्र रूप से अपने ही स्त्री पुरुष के जोड़े होते हैं, इन पे कोई इस प्रकार का नियम लागू नहीं होता। जैसे राजा, रानी, फूफा, बुआ, भाई, बहन, गाय, बैल, युवक, युवती, माता, पिता, सम्राट, साम्राज्ञी, पुरुष, स्त्री, विद्वान, विदुषी, नर, मादा। एक बात ध्यान देने योग्य है कि सम्राट से यहाँ पर सम्राज्ञी नहीं होता, साम्राज्ञी होता है, क्योंकि यह साम्राज्य शब्द से बना है। तो ध्यान रखिएगा, सम्राज्ञी नहीं है, साम्राज्ञी होता है। ग्यारहवां नियम है इन्हीं जोड़कर। इन्हीं प्रत्यय लगाकर भी हम पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग के रूप में बदलते हैं। जैसे तपस्वी, संन्यासी, स्वामी, अभिमान या मान, इनके साथ जब पीछे हम प्रत्यय लगाते हैं इन्हीं, तो तपस्वी से बनता है तपस्विनी, संन्यासी से सन्यासिनी, स्वामी से स्वामिनी, अभिमान से अभिमानिनी और उसी प्रकार मान से बनता है मानिनी।
आइए बारहवां नियम देखें। बारहवां नियम कहता है कि कुछ सदैव पुल्लिंग रहने वाले शब्द हैं जिनका रूप स्त्रीलिंग के रूप में नहीं बदलता। उन्हें हम स्त्रीलिंग के रूप में किस प्रकार बदलते हैं? उनके साथ हम मादा शब्द का प्रयोग करते हैं, जैसे तोता, खरगोश, मच्छर, भालू, मगरमच्छ इत्यादि। ये शब्द सदैव ही पुल्लिंग रहते हैं। इनका रूप बदलते समय हम इनके सामने मादा शब्द जोड़ देते हैं, जैसे मादा तोता, मादा खरगोश, मादा मच्छर, मादा भालू, मादा जिराफ, मादा मगरमच्छ इत्यादि। आइए अगला नियम देखें। तेरहवां यानी अंतिम नियम है, कुछ ऐसे स्त्रीलिंग शब्द हैं जिनके साथ नर लगाकर पुल्लिंग बनाए जाते हैं। जिस प्रकार से हमने अभी मादा लगाकर लिंग बदले थे, उस प्रकार से ही जो स्त्रीलिंग शब्द हैं सदैव स्त्रीलिंग के रूप में प्रयोग होते हैं, उनके साथ लिंग बदलने के लिए हमें नर का प्रयोग करना पड़ता है। जैसे कोयल। कोयल एक स्त्रीलिंग शब्द है, उसका रूप नहीं बदलता, इसलिए उसके साथ हम नर लगाएंगे। उसी प्रकार है चील, मकड़ी, भेड़, तितली, छिपकली, मक्खी इत्यादि। इनके साथ लिंग बदलते समय हमें नर का प्रयोग करना पड़ता है। तो आज हमने बहुत से नियम जाने कि किस प्रकार से लिंग परिवर्तन किए जाते हैं और किस प्रकार से उनकी पहचान की जाती है, कौन से ऐसे शब्द हैं जो सदैव ही स्त्रीलिंग के रूप में प्रयोग होते हैं और कौन से शब्द हैं जो सदा पुल्लिंग के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। आपको यदि हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और यदि आपके पास कुछ सुझाव हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। एक नई वीडियो के साथ शीघ्र ही आपके साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए हम आपसे विदा चाहते हैं। विदा।